हाई गाईज वेलकम बेक टो मैं चानल रिचा मेरा शोट्स और आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही एजी सी रेसिपी लेके आ गई हूँ दाल चावल से बनी हुई इतली तो यहाँ पर मैंने लिया है तीन कटोरी चावल और एक कटोरी बीना छिलके वाला उडित दाल जि लेना है जब दाल चावल को तीन चार घंटे हो जाए भिगा कर रखे हुए तब हमें इसे मिक्सी पे अच्छे से पीस लेना है और एक घोल तयार कर लेना है फिर मैं घोल में डाल रही हूँ थोड़ा सा नमक क्योंकि अभी ठंडी का टाइम है इसलिए नमक डालने से घोल क को फर्मेंट होने में आसानी होती है घोल में नमक को मिला के अच्छे से फर्मेंट होने के लिए 12 से 14 घंटे के लिए रख सकते हैं आप चाहें तो इसे ओवरनाइट भी रख सकते हैं तो मैंने घोल को ओवरनाइट रखा हुआ था और अब मैं सुबे इसे ओपन करके देख तो आप देख सकते कि घोल में बबल्स आ गए हैं और घोल थोड़ा सा बढ़ चुका है इसका मतलब है कि घोल अच्छे से फर्मेंट हो चुका है अब हम इससे इटली आसानी से बना सकते हैं और हमारे इटली भी फुली फुली बनेगी इटली बनाने के लिए सबसे पहले हम साचा में एक गिलास पानी डालेंगे और पानी को पांच मिनट के लिए गर्म होने देंगे अब हम इटली के साचा भी निकाल के रख लेंगे और पानी को चेक करेंगे कि पानी में उबाल आया है कि नहीं आया है तो यहां पर पानी में थोड़ा थोड़ा उबाल आ रहा है तो अब हम इटली के साचे को ओयल से अच्छी तरीके से ग्रीस करेंगे साचे में ओयल अच्छे से लगाना बहुत ही जरूरी होता है जिससे कि इटली असानी से निकल जाए और साचे में बिल्कुल भी चिपके न तो मैंने सारे साचे को oil से अच्छी तरीके से grease कर लिया है अब मैं इसमें डालूँगी इतली का घोल इतली का घोल इतना थीक होना चाहिए कि जब हम साचे पे डाले तो वो बिल्कुल भी बहे न या फिर बिल्कुल भी बाहर ना निकले अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे 15 मिनट तक के धक के रख देंगे 15 मिनट हो चुके थे और इटली भी पक चुकी थी मैंने नाइफ की मदद से चेक कर लिया था तो मैंने सारे साचे बहार निकाल दिये हैं और जब इटली थोड़ा सा थंडा हो जाए तब हमें धीरे धीरे से इटली निकालते जाना है साचे से आप देख सकते हो कि अभी कितना ज़्यादा धुआ निकल रहा है और गरम गरम में निकालने से कभी कभी इटली तूट भी सकती है आप देख सकते हैं guys की साचे से इतली कितनी जादा perfect निकल रही है बिल्कुल भी तूट नहीं रही है तो मैंने ऐसे ही सारे साचे से इतलिया निकाल ली है अगर आप गोल इस तरीके से बनाते हैं तो इतली तो perfect बनती ही है और साथ मैं अगर आप इस गोल से दोसा बनाना चाहते हैं तो दोसा भी बहुत ही जादा perfect बनता है मैंने दोसा भी बना कर try किया था तो दोसा बहुत ही अच्छा बना है जिसकी pick मैं आप लोगों के साथ last में share कर दूँगी और यहां पर हमारी इतलिया बनके ready हो चुकी है जो कि आप देख सकते हो कि कितनी जादा floppy बनी है तो गैज अगर आप लोगों कोई ऐसे ही easy easy recipes चाहिए तो आप लोग please मेरे चैनल रीचा मेरा shorts को subscribe ज़रूर कर लीजेगा ताकि मैं आपके लिए घर में बनने वारी आसान आसान recipes लेके आती रहूँ तो next recipe videos के साथ मिलते हैं बाई गाई